अच्छार निकलेंगे कहने कट्टूर का प्रेटा स्वाल स्वाल है what is political science note करने what is political science and elaborate scope of political science अच्छार अच्छार निकलेंगे करने का निकलेंगे का लिए प्रेटा स्वाल है क्या पिछे लोजिक थी जो हमें दूर पढ़ी कि प्लिटिकल साइंस ही होगी तो पुरु दुनिया में चेंड आ लिए, निया एवलूशन आ लिए प्लिटिकल साइंस बेसिकली के ऐसी डर्म है जिसमें हकुमते, गवर्मेंट, स्टेट्स, इंस्टिटुशन्स, डुमेस्टिक्स और वार इसके जितने भी डिजिशन मेकिंग होते हैं वो सारे प्लिटिकल साइंस ही किया है बिसकली एक ब्राँच है सोशल की, यानि के लिए हमारा सोशल लेवल है उसकी ब्राँच है, माशवदी तोर पर प्लिटिकल साइंस को एकठा करके एक नाम दे दिया गया उसमें हमारे मुक्तिलिफ अदारे आते हैं जिनमें सबसे पहले जिए पुटिकल साइंस का काम है वो है पावर, दूसरा स्टेट्स, तीसरा गवर्मेंट, पावर्स इससला आते हैं हमारे पास, जब पबलिक स्पोर्ट करते हैं पबलिक स्पोर्ट करती है, अपने मुन्तखी नमेंगों को पावर बे लेकर आती है अपने वोर्ट की ताकर से, जिसके वो इंडिपेंडनली ओपीनियन का इज़ार करती है, जैसे कि टेमोक्रेसी में होता है उसके बाद फिर यही पावर जो पूटिकल तोर पर मिलती है मुन्तखी नमेंगों को पिर आती है, स्टेट्स, रियास्त, रियास्त में क्या होते हैं? रियास्त में अधारे होते हैं डिफरेंट दादे जो प्रोटेक्ट करते हैं स्टेट्स को ठीक है यानिके पावर स्टेट्स एंड गवर्मेंट गवर्मेंट में आती है हकोंते हैं जो चेक इंड बैस रखती है स्टेट्स में कों से जाएरे आते हैं स्टेट्स नाम है उन अधारों का जिसमें हमारे हस्पी जाएरे आते हैं इस्टिटूशन जाते हैं जैसे कि आभी मिल उस्टेट्स है रियास्त है तो हकोमत है, रियास्त नहीं है तो हकोमत नहीं है, इसलिए पहले रियास्त बाद में हकोमत है, जिस तरह पहले पाकिस्तान उसके बाद हकोमत है आती है, जो मुख्ति प्लिटिकल प्रसीजर से गुज़र कर एक्षदार में आती है, गवर्णिन का क्राओं क्या प पॉलिसीज बनाना, पॉलिसीज मेकिंग करना, पॉलिसीज बनातर उसको इनफॉर्समेंट करना, इनफॉर्समेंट होता है नाफिस कर देना, पॉलिसीज बनातर उसको इनफॉर्समेंट करना, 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 इ अगुमत को साथ स्पोर्ड कर सके फिर ही मुलक के अंदर लॉन आर्डर को मेंटेन किया जा सकता है तो इनकी सारा प्रसीजर है ये प्रसीजर की जो में ब्रांच है वो प्रुटिकल साइस है जो इस सारे दानम को खठा करके उसको प्रुटिकल साइंस का नाम दिया गिया है है समझ दालिये हैं चलिए अंता करी अकर्षक्ष जी लिखें आधकरिक्ल साइंस ग्लोटिकल साइंस दास्टेडि ओऊ So, political science is the study of political and power from domestic, domestic, comma, domestic, comma, international. and comparative, perspective, comparative, perspective, it entails, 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 it entails, understanding, it entails, understanding, political ideas, political ideas, and different ideology, and different ideology, with, proceeding, behaviour, behaviour, as well as, groups, classes, diplomacy, and war. So, political science, which is the most common shape of political science, which I have I have written in my words, that I have written in my words, that I have to create a clear clarity, which is the concept of political science, which is the most common shape of political science, नान में वो और आपोड़ेशन वाल है वो बैठके जो एकNewTank का तिकॉंप समय तो जिसमें जो पॉलिशी बनाते हैं मुलक के लिए रियासत के लिये इसमें तो प्यूलिटिकल्स को भी सात में होता है और जो अप्सपर्ड आपीनिन हो वाले वो सारे मिलके थिंग बनाते हैं मुलक के लिए आने माले बकत के लिए पॉलिसीज बनाना ऐसी पॉलिसीज बनाना जिससे अवाम को भी फैता हो और मुलक को भी फैता हो नेशनल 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 हमारे तलवकाफ बड़े स्ट्रांग हो diffy अच्छे होगो तो हमे क्या करना पड़ेगा। उनको भी अपनी पॉलिसी जे नहीं करने पड़ेगी। और हमें भी अपनी पॉलिसी चेहनी करने पड़ें चाहिए। काम से काम पॉलिٹिकلف लेबल पर हमारे और उनकी जो और आपके अपर दिप्लोम एसी ना हो तो इंटरनल और एकस्टेंटल पॉलिसिस भी नहीं माँचबती इंटरनल पॉलिसिस में आता है आपके मुल्की डैवल पर क्या हो जाएगी जो नया लामत है अगर आपने यह काम किया एसे हो जाएगा यह लातोड़ा तर यह उजएग और इंटरनेशनल भल पर क्या होता है कə हमारे दोस्त कोने दुश्मन कोने है किस मुल्ग के साथ हमने ट्रीडिंग करनी और किस मुल्ग के साथ हमने लिश्यशिशिप को स्ट्रॉण करनी है ये पॉलिसी mien आता है जो इसे हो अगतम वसाında एक बुलीट पर सिज़्जर को प्ल डाक्टर ली कोग, डाक्टर ली कोग, डाक्टर ली कोग, बैटा ये है, फ्लुटिकल साइंस, फ्लुटिकल साइंस, इस गा, प्लुटिकल साइंस इस आफ साइंस आफ गवर्मेंट, यानि कि प्लुटिकल साइंस जो है, वो खूमत की एक ऐसी साथ है, जिसको हकुमत आगे लेकर चलती है यानके प्लिटिकल साइंस इसाइंस आफ़ गावर्मेंट जितनी भी हकुमते हैं उन सब ब्रांचिस को जो चेक एंड बैस रखता है तो यह पढ़ता है प्लिटिकल साइंस रखता है यह ना हो तो किसी भी मुलक का जो प्लिटिकल प्रसीजर है उसमें इंस्टेबिल्टी आजएगा अदर इस्तकाम होका और जब अदर इस्तकाम होका तो मुलक आगे नहीं पढ़ेगा जब मुलक आगे नहीं पड़ेगा तो एटमेडली मुलक का ग्राफ नीची आता जाएगा और दूसरे जो मुलकें वो तरकी करते जाएगे तो इसलीए कहते हैं जब कोई बाहर से बेटा इन्वेस्टर भी है बड़े गृप्स हैं बड़ी कॉम्पनीज हैं अगर बोध़ करते हैं पाकिस्तान के अंदर तो पहले वो देखते हैं के स्टेबिल्टी है इस ते काम है पीसफल प्रसीजर है तो फिरी वो फिर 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 फ स्कोप स्कोप कहते है कि जो प्रिटिकल साइंस है उसकी जो फील्ड है वो कितनी वास है कितनी वसी लेवल पर है और कहां तक ये पूरी दुनिया में एक अपना प्रोसेस करवा रही है उसे कहते है प्रिटिकल स्कोप यानि कोई कोई से ऐसे ऐलिमेंट्स है जिन को फालो करके प्रिटिकल साइंस वास लेवल पर प्पैल हुई है ठीक है उनमें पहला स्कोप इसका आता है स्टेट कि प्रिटिकल स्काइंस का करदार कहां कहां पर है पहले आती है स्टेट स्टेट में आता है स्टेट रियासत है तो अगर रियासत नहीं है तो पिरला सकूप दिये है इसे टेगल को बनायेंगे ना यही हमारी है और आपका इसाफ़सत कंसेट लिए हो जाएगा फिर आप खुद भी अपने अलबाओं में सकते हैं में चीज़ है कंसेप्ट की विए ठीक है सेकिंड है पुलिटिकल कंसेप्ट पुलिटिकल कंसेप्ट यानि के सियासी नज़िया अगर हमारे नज़ियाद मुलक के साथ मुखलस नहीं हो गए तो पुलिटिकल जो पुलिटिकल कंसेप्ट में यह है कि हमारा जो नज़िया जो एडियालोजी है वो यह होने चाहिए कि सबसे पहले मुलक होता है रियासत होती फिर है कुम होती यह पुलिटिकल कंसेप्ट जो एडियालोजी जो नज़िया है लेकिना अगर इसी नज़िया को हम देखें तो थोड़ा साथ मगर हिस्टिरी के बचें जाए तो जो पाकिस्तान की एडियालोजी जीव हो गया थी, उसकी जो बेसक थी वो इसलाम थी, इसलाम को फालो किया, मुसलमों के अड़बरी एक हो गई, ऐक हो गया, कि मुलक को असर करने, इसलिए ये प्लिटिकल कॉंसेप्ट में हमारे अड़ाजी भी मुलक के साथ होना चाहिए, ठीक हो, थर्ड है, थर्ड है, थर ती-ए-ड यू-ट आई-ऐ-अ-ग गहर, कॉंसिटुशिशनल लास, भलास पॉँना करनाता है, गई, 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 परिटिखनों को होते है, ओले, पर शीजर की सीज़े, लेकिए, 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 फिर्देवर्ट, इसलिए, उसल्देवर्ट, युर्ट, जो करवाते हैं ना उसी कर दो होती है ठीक है लास बनाते हैं किस लिए स्टेट एंड गवर्णमेंट चेक एंड बैस चेक एंड बैसा करने के लिए जब अधारे बिटा अपने अहनी हस्दूर में रहेंगे तो चेक एंड बैस भी रेगा जब अधारे अपनी लिमट रास करेंगे अपनी जाबूस करेंगे तो इंस्टिशों स्टॉर्म ने ऐसे अधारे लिमट है इसमें personally करें, याना कि अपनी limit से cross करें, तो then एसके दारी पूझे, जिए उनकों, चेक एड़ सकें, जिए उनसे पूछें, accountability हो, answer able करें, कि आपने दें, कि आपने यहां से अपनी limit से cross की, आपदारों का जो काम है वो आईनी हदूर में रहना है, आनी हदूर से नहीं में करें। यह था प्रड़ी कंसिटुशन में स्टेविटी लिए बहुत ही जरूरी है। चाहता है कि पब्लिक पब्लिक अधिस्ट्रेशन उस्ट्रेशन है। जसमें वक्त की जरूत के साथ जो अधिलानों हैं उनकी तर्भीएत की जएंड़ी आगा है। अगर ओज्पलिक जो मैनेजिमेंट की तर्भीएत ही नहीं होगी उसकी प्रिटिटीकल अदाव कई हैं। से तर्भीयत ही ही नी ओगी को एसे करने हैं लाइक एक बेरोग्रेट आए वो सीशस करके आता है ड्रेट सैमलटी मेता है एजब इसी भी कोस्ट पर आता है तो पहले कुछ एडियर नहीं हो तक टेड़ है कि अगर उसकी तर्वियत नहीं होगी तो वो पपली को किस तरह मैनेज करेंगा इंतजामी लेवल पे जो बहुत ही जरूरी है तो काम कैसे वा काम जरूर जाए इसके लिए भी तर्वियत का होना जो रियास्त के अफसरान है उनकी तर्वियत होना बहुत ज़रूरी है एंटरनाशनल रिलेशन नेक्सादारी अधरनाशनल relation इंटरेशनेशन मता है बैरन्कामी तल्वकाथ दूसरे मुलकों के साथ आपने तल्वकाथ को किस तरह strong करना है जिसमें हमारी पालसी में वाजिया होगए हमारे दुश्मन मुलकोन है दोस्ट मुलकोन है बिजनस किसके साथ करना है एक्सकोर्ट किसके साथ करनी है, इंपोर्ट किसके साथ करनी है, ट्रेडिंग किसके साथ करनी है, वीजा परसीटर किसके साथ बेहतरी करवानी है, किसके साथ हमने दोस्ती वाले लुकात रखने हैं, यह सारी चीजें, पॉलिसी में कर तैय करते हैं, इंटरनेशनल लेवले, अब देहे हमें जलू पड़ती है कि हमें जलू पड़ती है हमें कि लगों को रिलाइस करा जाएया जाए जो happened कि उनको रिलैज कर जाए जाए की पिर्थ जॉा ए nudга है जिताए हो को इंसानिए, इंसानी एंशाना सलूप्ह नहीं आ जाता है, तो उसके लिए हमने इसको इंसको इतलte है किया साय को जो हमारे दोस्वालिक उनको साथ मिलाया उनके जिर दूसरी मौलिक दिनको नहीं पता था किश्मीर की एक्चिली वर्त और बेरियों के कि नहीं पता था कि वहां पर सचुशवेशन क्या है तो उनको पिर हमें इसी के जिरी रिलाइज करवाया बताया विद प्लिटिकल प्रेसिंटेशन के साथ जिसमें वीडियो भी पिक्चर्ज भी और जो लिगली तोर पड़ सारे पॉइंट आउट उसको कलियर किये कलियर रिखा फिर हमें स्पोर्ट मिली और तब ही आज दुन् तो इंड़िशन में कौन कौन से जारे आते हैं जैसे यूएनों है यूएनों से भी आता है यूएनों के ऐसा प्रेट फारम है जो तमाम दुनिया के जो मुवालिक हैं जो मेंबर्त हैं उनको एक प्रेट फारम ही अगता है कि आपके जो भी इंटेंडर और एक्स्टेंडर मिसायल है उसका हल निकार ने जिन विदों के साथ आपके मिसायल चले है उनको प्रापलीन से डिसकस करना ताकि उसका हल निकल सके ठीक है तो इंडरेशनलेशन में यूए नो का भी पड़ाय हैं कर दा रहा है नेक्स बिटा आता है जी लोकल गवर्मेंट यही आपनी हैडिंस की बनेंगी इई अपकर कंसर्वा कि दॉआज हैं वासमेंगी हो एंदिगर क्याद करेंगे तो आपको असानिके साथ टेपल के साथ क्लीर हो लोगा एक है ऊगया घड़ा लोकल गवर्मेंट इए का उस्याभी पूइन फिए और आपक्ता हैं बश्याओं उस्याने लोकल ग कुम होते हैं एक काम होता है काम कर्वाना हो कि आपके मसायर प्रक जो बहुते हैं पिस्टिक अबनागा होता है उस कि अब प्रसीजर होता है, उसे कि यह क्या होता है कि जब लोलन बर डुझटिक लेटिश Земा यॉक्शन होत proves नहीं। नीज ver तो आप वोट रते हूं जैसे, जस्ट लाइका आपके जो चेनम стать मेन, येज चण बनता है, कॉंसर्स का, फिर यह आपकी इंतजामी लेवल पे, लोकल लेवल, मकामी लेवल पे आपके जो मसाइल है, उसका हलनका देए, और दुनिया का जो सबसे बेस्ट और फास्टर स्रीका है, डिवल्मेंट करने का, उनमें लोकल गॉवर्मेंट का बड़ा एहन करदा है, पाकिस्ताम लेड़ा ये लोकल गॉवर्मेंट इंडिड्यूस करवाई थी, जन्रल प्रवेज मिशरफ में दोवाजार पीम लेए, उसके बाद में इसमें अमेंडमेंट्स होती नहीं हैं, और ये कंटिनूस है, तो जो दुनिया के जो बेस्ट, जो दुनिया के पीस्पू तो मेंड सिस्ट्रमों का है, उसका काम भी ये है, पूरे डिस्ट्रिक और शिट्री को कंट्रोल करना और उसके जो मसाइब हो का हल करवाना है, तो लोकल गॉवर्मेंट का प्लिटिकल में बहुत ही ऐहम करता है, इंपोर्टेड रोल है, इसके बगार ड्वेल्मेंट होई बनी सप्कूल ब है, ये बहुत जरूब गया, घृड़ा नेक्स्ट है प्लिटिकल पार्टी स, पार्टी कर लें, प्रिशर ग्रूप कह लें, प्रेशर ग्रूप्स अच्छे ये प्लिटिकल पार्टी जो होती है और प्रेशर ग्रूप्स उसके कहते हैं इसके साथ ये पी लिखे लें पबिलिक अपीनियर भी लिखे लें पबिलिक अपीनियर प्रेशन लुपस होते है प्रोटिकर पार्टी होती है यह एक खुमत में बाहिर रह के भी रहके यहर अंदर रह के एक लॉबीस का काम करती है लोबीस क्या होती है जो मुद्शनी गॡुपों बटी होती है जो खुमत पर तनकीद बड़ताल करता है तो वो प्रकावड रबड़ताल करता है तो वो कमपनी का काम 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 बंद कर दिए-गा-गा और कौंपनी का मील काम बंद हो चाता है! तो प्रेशर ग्रूप बिसकली हमारे मुलक में इसका मिस्यूज भी ज्यादा होता है और जो पॉजिटिव यूजर हो कम से कम होता है कुछ ग्रूपस ऐसे हैं जो सिर्फ अपने मसाहिल के लिए निकलते हैं अवामी राय क्या होती है हवाम कहती है जनाब ये प्लिडिकल पार्टिस के साथ मैं नहीं हूँ मैं इसको वोड़नी डालोगा अब जिए दूसरी पार्टिस को उसकी राय का इस्तिराम करना चाहिए डियमोक्रिसी का नाम है ना फ्रीडिम ऑफ स्पीच फ्रीडिम ऑफ डिबेट ये आप इंडिबिडली ओपीनियन दें वो चाहिए किसी के हाके में जिल जिसके मशार्ब हो उस बरताष करें उसका हाल नकाल ले बास बटा ऐसा होता है कि तनकीद बराए तनकीद होती है बाद रख ऐसा तर तनकीद बढ़ाए इसला होती है जो तनकीद बढ़ाए तनकीद होती है उसका तो हल नहीं नहीं कर सकता जो तनकीद बढ़ाए इसला होगी उसका हल है तब ही मुलत आगे बढ़ेगा अगर हम तनकीद बढ़ाए तनकीद ही करते रहेंगे तो मुलाद नहीं बेर जाएगा, आगे नहीं बढ़ेगा नेट्स ने बेटा सक्सेस ओफ डेमोपरिसी सक्सेस ओफ डेमोपरिसी डेमोपरिसी की बेटा सक्सेस जो होती है ना वो होती है जब अवां मुलक के अंदर अजाद आना, अजाद आना विदोट एनी प्रेशर अपनी मरजी से अपने नमाइदे के उतल्ब अजादी से राए का जहार करते वो राए का जहार बोट से भी हो सकता है में सिटिजन है जो आप शहरी हैं उनको सारे फंडामेंटल राइट्स मिलने चाहिए जो उनका थाक है यालिकि जो उसके बन्यादी कूक है दादी कूक किया है तुम के लिए लिए क्या पित्रीम, सेयद, रोजगार उस लिए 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 ठीक है अपनी अमाम के लिए इसानिया पैदा करना तनून में इसानिया लेकरना जस्टर सिस्टम को बेहतर करना ताके अमाम के लिए इसानिया पैदा हो अमाम के तोहफूस असल हो जो उनके मवदात है उसको तोहफूस मिलना चाहिए और उनके जो मसायल है वो कम से कम हो जाएंगे बलकि उनका हल भी होना चाहिए तो अगर ये मसायल अवाम की देहलीज पर ही हलोने शुरू होगे अवामी राएक के मताबब तो सक्सेस अप डिमोक्रिसी बार जाएंगे तो जमुरियत काम या भी इस ही में है अगर जमुरियत ही ना हो तो अवाम के पस पावर कैसे इटलाइस करेंगे जमुरियत है तो अवाम अपनी पावर इटलाइस करती है एक मियारी जो रियासत होती है उसका जो सबसे बड़ा एलिमेंट है वो ये होता है मियारी रियासत का रियास्त का कि उसमें अवाँ हालों रियास्त के अंदर अवाँ तरकी करें प्रोजगार के मसायल हुलों उनको फष्हाली मिलें फिर बनती है कुवालिटी स्टीट जियारी रियास्त जिसकी बन्याद ही यह अगर अगर अवाम खुश है तो रियासत ठीक है अगर अवाम के मसायल ही नहीं हाल लोगे उनके जो मेजर और बेसक जो मसायल है वो खाली नहीं होगी तो उक्वालिटी और स्टेट कभी नहीं बने तो quality state में आवान की खुआशाद को भी मदनज़ लखा जाते हैं नेकल जी International Corporation International Corporation of operation International Corporation यानि जो हमें एक तो होता है मिलता तामन मिलता है मुल्की लेवर्ट पे एक होता है International लेवर्ट पे हमें तामन मिलना Corporation होता है तामन Sport मतलब जैसे हमारे मुलक में इन्वार्ट में का बड़ा इशू हो महुलियात का बहुत इशू है जो के महुलियात के पैरामिटर्स हैं उसको मुफालों नहीं करते उसके मतलब के हम चलते ही नहीं जो पैरामिटर्स पैर किये हैं तो उसके लिए जब हमारे मुलक में इस किसम की मसला आता है तो हम इंडरनेशनल कॉपरेशन के जिए दूसरे मौलक हैं उससे तामू लेते हैं और हमसार का हल करते हैं अज सक पांच साथ तास शाल पहले डेमी का नहीं नहीं शुरू है था तो हम ने थामल लिये था इशरी नंकास उनके डाक्टर जाए से इंस दानों उनने वे वे वो दिया उसका हल नकाल कर दिया डेमी का क्या हल करा उसमें का बिया ही इसी तरह हमारे पास रीच हैंड एक इशू है करोना का तो हमने मुल्की लेवल पे और इंटरेशन लेवल पे कॉपरेशन के साथ इसको पिंट्रोल करने की बरपूर कोशिश भी कि उसमें काफी अब तक काम जाब भी हुए तो इंटरेशन काफीर के बागlor कि सब्सक्राइब कार्ण LO away था सब्सक्राइब में कईसरम कोशिवार कोशिवा Savior अब प्लूतिकल सविशन हमारी ठीक होगी तो में काफ्रेशन इंदक अब मिलेगा, अगर अगर हमारी प्लूतिकल सविशन नहीं ठीक होगी तो काप्रेशन में नहीं बने, यह चीजे इंपोर्टर रोल आपकरते हैं बटा आगया आगया जी, मैथड अफ स्टडी स्कोप के यह था स्कोप, स्कोप के बाद आएगा मैथड अफ स्टडी अब यह डिफरेंट मैथड आएगे, जिसकी वज़ा से हमें प्रोटिकल सैंस को जो शुरुबात हैं, उसको अलैबरेड़ी करने हैं प्रोटिकल सैंस की शुरुबात कब होई, कैसे होई, और यह आसाथा असा दुनिया में कैसे डिवेल्प हुआ तो जो मैथर अफ स्टडी है, उसमें आता है पहला भी हिस्टोरिकल मैथड इसमा लिखे न, यह लिखे, मैथर अफ स्टडी लिखे, नीचे इस्टोरिकल मैथड, इस्टोरिकल मैथड क्या देनी, तरीखी तोर पर, ठीक है, तरीखी तोर पर, मताला करना, कि इसकी तरीख क्या है, प्लुटिकल सैंस की एक अपनिक तरीख है, मतलब, एक ऐसी साइंस है, जो मुख्तली सोशल सैंस को मिला कर एक साइंस बनती है, मतलब, पहले था, दुनिया में, माल मैं क्यों था, बादशाय निजाम था, किंडम आ गया है, बादशाय निजाम की वज़ा से, पुटिकल सैंस का कोई भी कंसेप्ट नहीं था, मतलब यह बादशाय मर गया तो उसका पेटा फिर उसका पेटा फिर उसका इससर, नसल दर नसल की इंडम सिस्टम चलता रहता था, और जिसमें अलिजबिलिटी थी जो इस चीज़ का एहल था, जिनके एवाम भी थे, उनको उस लेवल का मकाम नहीं मिलता था, नहीं अपरचुंटिस मिलती की, तो हिस्ट्री में चेंज लाने के लिए पहले हमें वो वनमें शो था, किंडम सिस्टम था, बादशाय निज़ाम उसको खत्म किया, और मुक्तरिव जो फिलासफर थे, उसमें अरस्टू ने बढ़ाया है, प्रदारदा किया, अरस्टू कहता था कि अवाम को अव अवाम अवाम ही अवाम की पावर से नमैंडभ के और पर हिदेए ओम किसी हो जबर्दस्ति ना हो है बसल्ब भी अपीनियन का जो अजादन lifes Right को कि अब नहां था है कि सबादे हैं आपका तक हिस्छा सुछा표 कि औहुं की बादशाम किसार नहीं रीट कायम नहीं होगी बाशा की पावर बनों पर कमजोर होजेगी अपर मान की साथ पोर्टर ना होगी और होता ऐसा है इस्ट्री भी अब देखें ना रूमन इंपायर पर्शियन इंपायर बोर बड़े बड़े जब यह उड़े हैं तो अला के फदल से सब्सक्रिसमानिया ने आवरे पहरे हो ने करहे हैं क्या हर्वा ने हैं क्या यह गार्या हाँ वही ऑसले प्दॐस्थरा आफर्वेचिनल मेटेदोर वह इंपायर को गます प्लिटिकल साइंस को आगे देके चलने के लिए बोशादा किया गया अस्टल के थीयोरी पे और अफलातून की थीयोरी पे इन दोनों की theories को समझा गया, इन्हों ने जो बनने से पहले अरस्टल ने इन चीज़ें कही थी, उस चीज़ को आगे step by step लेकर चलती है, और उसी चीज़ को आगे लेकर टरता है, अफला तुम, फिर जाके ये इस लेवल पहुंचे हैं, कि या political science भी, political प्रसीज़र अब पुलिस से निकलाता है लगा से, बिसकली ये वर्ड निकलाता था पुलिस से, ठीक है, तो पुलिस से फिर लेटर वर्ड से बन गया है, इंग्लिश में political, तो political की जो प्रसीज़र है, उसकी जो बनियात बनाई थे न, political science की, वो अरस्टल था, अरस्टल के बाइने, father of political science की इनका रस्टू था, उसके बाप रखलात होना है, फिर बागी यतने भी रिसर्चर थे, उन्होंने इसके बर सर्च करते हैं, इसको एक शेप दे दी, अपने observational research के बाद, उन्होंने इसका नाम दे दिया, political science, ठीक होगे, नेक्स आदे जनाब, experimental method, experimental method, अक्स पेरिमेटर बैसको तर्ट तजरबाती तरीका, मतलब, दुनिया में political science को लाने के लिए, पहले आया, बाशल्दाम साद्र मुआप पिर आपका आगया जनाब, मार्शल्लाप, फिर दूसरी खुर्दस्ती जो बागीयों ग्रुप था, उन्होंने आगे, उन्होंने आ साथ साथ शुरू होने जो गए, हापस में खानादेगी शुरू होगी, बागीयों ने एक अलग से मुलक में तबाई भी जाने शुरू कर दी, तो मुझतली किसम के experimental नहीं होगी, उसमें कोई realistic conclusion नहीं निकला, जिससे कहा जाए, कि ये तरीका वाजिया है, और इससे ही theoretical procedure के साथ, तो वो automatically strong होगी तो दुनिया में, इसी लिए, political science है तो democracy है, democracy है तो political है, तो बन्यार बेसे किली जो पढ़ी, वो अरेस्टनी डाली, फिर observation होगी, तो इसके बाद experiment होगा, और add the answer में, democracy, political science होगी, ठीक हो, यहां तक को question है, बेटा, any questions? बेटा साथ है जी, behavioral method, behavioral method, behavioral method, behavioral method क्या होता है, एक ऐसा method, जो इंसान की psychological, नबसे आती तोर पर, और उसके रुए से, अक्स किया जाता है, वो क्या अक्स किया जाता है, जो हमें हासल होता है, जैसलिके, behavioral method में गयाता है, पिर रुएया कैसा था, आप मैं तो सब्दा आता हूँ, आपको, कि लोगोगों थे, पैसे, democracy को, पूरा evolution चेह जो कहता है, डाइमोरिसी में, 1939-1945 में, दुसी जन्ग होई, पहली जन्ग होई, 1940-1980 तक होई, अब ये दो नोगों जन्गों के थे, इसके बड़े अमाँ पर असरार पड़े, यॉर्पीन जन्ग, वार थे ये, ठीक है, यॉर्प साला पर इसमें बड़ा होगाता है, जर् अवाम का रविया उसके साथ बजलता है, जब जन्ग होते रही, अवाम की सोच, उनका सैकलोजिकल अफेक्ट और रविया, वो डिफरेंट स्टेप्स पे डिफरेंट होता है, अब अवाम जो भी कुछ चीज आपके करता था अवाम उसी को अपने लिडर माल ले ती, अब लीडर के लिए लीडर्शिप क्वालिटी भी उन जाएंगी, जो अवाम को पता नहीं थी कि लिडशिप क्वालिटी ये, वो यही समते हैं, जो जंगल अड़की आगया ना, लीद किया, वो ही करता था था है, तो उन्नी सो पच्पन से उन्नी सो साथ किरम ये दस साल का टन तो आम प्यूद की सोम्ट बदना शूरु होगी, उनका बिहीव एकियू बदना शूरु हो गया, और फिर आम आसweise की तरफ जाना शूरु किया, आम ने प्र अफिर इकोर्ट इसमें कांगया हुए और अपने जो पसान दिता हुए तो इसको बिगल ठान की लिए उन्मीजि को स्ट्रॉंग हुई ठीक होगा बटा नेक्स टैस के बाद आगे आजाती हैं एप्रोचिस इसमें दो किसम की एप्रोचिस है पहला है टर्डिशनल टर्डिशनल अप्रोच टर्डिशनल अप्रोचिस इसमें सरकारी तोर पर और अमूमी तोर पर हिस्टोरिकल तोर पर कमानी तबदील कर दिये गिए जो बादशा की रभायत थी उसको तबदील कर दिया गया जो इस्टोरिकल इंड़ेक्टा आप ट्रिशनल यूम्स ट्रिशनल में आता है रभायती तरीका वो क्या था आपका वह बादशाए ज़ाए अब इसमें ठीजी कैसी आई इसमें पहला फैक्ट डाला गया हिस्ट्री हिस्टोरिकल और जो दूसरा मैतड़ था वो था लोजिकल और तीसरा मैतड़ था प्रोचिस का वो था लीगल अब इस्टोरिकल में क्या था कि जो बादशाए का रुवैती तोर पर जो नज़ाम था उसका जो नुखते नज़र था वो ट्रेडिशनल के बाद चीन होना शुरू हो था यानि के केंटम का नज़ाम आखर चीन होता हुआ अमाम के पास आगे और इमाम के पबलक के बाद यह आज़ता है लोजिकल यानि कि इसके लोजिकल भी कह सकते हैं फिलोस्पिकल भी कह सकते हैं फिलोस्पिकल भी कह सकते हैं फिलोस्पिकल आपके ऐसा परस्पा को चीज़ को बाद यह तरिके से ब्यान के लिए ठीक है अब इसमें बजा क्या थी कि किंटम को चीन करके हिस्टोरिकल से लोजिकल फिलोस्प अमाम की ताक्त से स्ट्रोंग किया गया, वो क्या था? वो सबका कुंसेंट सबसें तक दिम्न लाने माले बरतानियां लेकिया है ता यह सोलह सो उठार के बाद जुग है इसे ग्रेट सिंटी सिक्स्टीन सेंटी के बाद सेंटी इटी इटी अगे विटा आगे अजयता है जिनाग बहेवियल प्रोच जो इसकी सेंट टर्म है भी यभियर प्रोच भी अजरुच है कि लेकल और लाजिकल तो प्रड़ः आगेता है만 अगा आगेutta तो सीटी इटी जो हमारा नमेंदा हो जो अमामी नमेंदा हो उसके लिए सबसे पहले डैमिड़ी की स्पेस लीए की जब डैमगरेसी का सिस्टम इंट्रिज्ज करवाया गया तो फिर अमाम की गोड़ से अमाम के मुनतखिम नमेंदे हकुमत में आए और लेकर तोर पर इसलिए था कि इस पर जब अमाम की ते मुनतखिम नमेंदे आए फिर उनमें आतिसारी लिजसिलेशन करवाई पनूसादी करवाई अमाम की मेंदे दिखने कामा नहीं बनाए ताके मुलक में चेक एंड बैस रहे और लान आडर कंट्रोल किया जाए ठीक हो अब बैटा कर पीईवियल अप्रोच लिए भी अप्रोच जो विसर करी है ना ये शुरू बात हुई 20 सेंचरी के बाद 20 मीं सदी के बाद बीहेवियल अप्रोच की शुरू बात हुई और वह शुरू बात क्या थी जो नो अबादी नजाम था नहों मुझे जहां से लों का अबादी का अबादार लों को अबाद किया गया ठीक है तो अमरिका और जर्मन में सबसे बड़ा जो कॉनिक्ट था वो यही था कि हिट्रम नहीं जितने भी जोईज थे उनकी नसरकशी कर दी ठीक होगे तो जब उनकी नसरकशी करने शुरू कर दी तो जो नसरकशी जब श पिर अमेरिका में नौबाती नजाम शुरू हो गया, रेड़े डिल्स भी आगया, फ्रिकन्स भी आगया, सारे आने शुरू हो गया, वहां पर पुनाने शुरू करते हैं, महासल का नसल दर्म नसल सिस्टम होना शुरू हो गया. जब मुतलिफ कौमों के लोग एक जगा पर आके नौबाती नजाम को शुरू करते हैं, तो उनके behavior में, mentality level में, और psychological में, तीनों में तब्दिलियां आती हैं, क्योंकि निया environment होता है, उस environment में adjust होने के लिए, अमाम को अपना mentality level change करना पड़ता है, thinking level change करना पड़ता है, जब उनका thinking level change होता है, तो adamantly वो उस मुलक के साथ adjust होना पड़ते हैं, उनकी policies के साथ, उनकी commitment के साथ, adjust होना पड़ते हैं, तो जब ये adjust होना पड़ते हैं, तब उनके behavior में भी changing आना शुरू हो जाती हैं, और वो उस मुलक का हिसाब बन जाते हैं, ठीक है, पड़ते हैं, last है conclusion, conclusion में आता है, कि जो political science की शुरुवारत कीगी तो उस में बहुत से element भी थे, जैसे के economical, economical, मौशी तोर पर, अखलाकी तोर पर, वो भी इसकी ये की branch है, internationalization के तोर पर भी, इसी की branch है, अगर political science ना हो, तो ये सारी branch का वजूद खत्रम हो जाता है, इसी लिए political, जो branch, इसे social branch भी कहा जाता है, कि ऐसी समाजी सरक्रमी, जिसमें तमाम चीजों को, ग्रोहों को कठा ग economical, morality, ethical, religion, political procedures, powers, domestics, war, और इसके इलावा different policies, जो किसी भी रियास्त को मजबूत करने के लिए बनाए जाती है, वो political science की procedure की तैयर ही बनाए जाती है, और जो policies maker होते हैं, वो पहले इसको proper study करते हैं, पिर उसके पास policies बनाए जाती हैं, जो दूसरे मौाले के साथ comparison करके बनाए जाती है, वो कि जो भी think tank बैटी होते हैं, वो think tank जब भी policies बनाते हैं तो बढ़ा उसको deeply research करते हैं, उसको पढ़ते हैं, पिर study करते हैं, फिर उसके बाद दूसरे मौलों के साथ comparison करते हैं, जो comparison करने के बाद ही उनको फिर बनाए जो policies को final shape देते हैं, ठीक है, तो यह है इस कि जो डत जो कि हैं, अर्लें अर्क जो ब्या हैं ।योंकर बात जो यह हैं, यह हैं उस हैं